हैलो बेटा कैसे हो पढ़ रहे हो ना पढ़ना ही चाहिए क्यूंकि बेटा जिवन के लढ़ाई में पढ़ाई बहुत इंपोर्टन है इसलिए बेटा पढ़ते रहना चाहिए मैं पीम सर आपका बायो टीचर फिर से एक बार आपका स्वागत करता हो इंडिया के सबसे पावर 12 में 17 मार्च को आपका बायो का पेपर वा था उस बायो के पेपर में कौन से प्वेशं से कुइशन आये थे हमें कि अंपन यहां पर दीर यहां है चाहिए जसके बाद्राटीड उसके प कुिड़ा आपके बात पता चले जो question मैंने दिया है वो 2022 में थे ऐसा नहीं है कि जो मैंने question 2022 के देखे उसके बाद उसके उपर focus किया और अब मैं आपके पास आके ग्यान यहाँ पे जाड़ रहा हूं ऐसा बिलकुल नहीं है भगवान की कसम मैंने 2022 का paper नहीं देखा था by chance क्यों नहीं देखा थ और मैंने याद किया कि यार इसके उपर मैंने जादा focus किया है तो मुझे बहुत आनंद हुआ है ऐसा क्यों हुआ क्योंकि बेटा जब मैंने आपको इस point को target किया था एक particular point को मैंने जादा focus किया था तो मुझे एक बात पता चली यार 2022 में तो उसी के उपर question आते हैं अगर म सारे question तो मुझे PPT में मिले थे यह सारे question तो मुझे DPV में मिले थे यह सारे question मुझे practice test में मिले थे और इस portion के उपर बहुत ज्यादा focus कर रहे थे sir तो यह बात बिल्कुल मैं आपको कहना चाहता हूं जो मैंने पढ़ाया है उसके बाहर एक भी question नहीं आएगा यह मैं बार- ज्यादा analysis के बाद किसी particular point के उपर focus किया है क्योंकि PW का एक ही nation है कि आपका score बहुत ही बढ़िया होना चाहिए आपकी जीत बहुत ही शांदार होनी चाहिए इसी के वज़े से हम भी यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं आपको भी study के उपर focus करना है तो चलो 2022 में कौन से question है जिस के उपर ज्यादा focus किया गया था किस portion से कितने question आया है यह आज इस discussion के बाद आपको पता चलेगा मतलब दूद का दूद और पानी का पानी आपके सामने हो जाएगा ओके तो ध्यान देना है और देखना है 2022 में कौन से question पूछे गये थे किस topic से कौन सा particular question उठाया गया था उसका answer क्या देना expected था तो यह सारी चीज़े इस वीडियो में करेंगे बिलकुल उसके बाद जब आपका यह पीवाई क्यू का यह वीडियो आपके पास आएगा उसके बाद मैं और भी model question देने का try करूँगा और उस model question में अपन वो question उठाएंगे जो इस साल आने की most probability है तो बिटा जो मैंने board booster batch में आपको DPP दी है और उसके बाद जो यहाँ पे model question paper दूँगा बस उतना ही करो बिटा आपका 90% वहाँ पे syllabus cover हो गया समझो जू पोरुशन ते इतना मैं guarantee के साथ केता हूँ और उसके बाद जब आपका paper हो जाएगा आप paper देके वापस आओगे त चलो बिटा कोई भी बात नहीं ज्यादा लंबी करते हुए अपने question की practice करते तो बिटा सबसे पहला जो question था यह था यमसी की वाला अब देखना जो part मैंने study करवाया है जितना भी part as a zoology मैंने आपको पढ़वाया है उस part से पहला question है अब देखना same question आप देख्यों आपक practice test में भी आपको मिलने वाला है ओके तो याद रखना ऐसा क्या है इस question में जो मैंने बार-बार focus किया था और अगर इस साल बाइचांस यह question आथा तो बिटा मैं आपको फिर एक बार वीडियो में चिल्ला के बता देख मैंने तेरे को DPP में भी question दिया था देख मैंने तेरे paper देने जाओगे और आपका कल paper है तो आज के दिन आप क्या करोगे बस PW board booster batch में जो DPP दिया है ना उसके ही question वहां पर ready करवा उसी के answer बना अभी से करो बिटा अब आपके पास वो वक्त नहीं पूरा topic आप ले रहे है उसके बाद उसको पढ़ रहे है अभी आपके पास नह देंगे अब इसके उपर विश्वास करना होता है क्योंकि दुनिया विश्वास के भरोसे चलती है तो विश्वास करो बिल्कुल आपका विश्वास हम डूबने नहीं देंगे चलो बिटा तो यह जो question था मैंने आपको बार-बार explain भी करवाया था कि यहां पर एक chromosome है साका एसा ही रहा है यहां पर एजगी ऐस यहां पर याप ऑलने के बाद सकुनमे अपका ट्रट में इतर तिखो यहां पर क्या हुआ है यहां से तो यहां पर क्या हुआ डी सी वी मतलब में बसक्रेक्शन में badass और उर अब इस डायरहें में BCD ऐसा है मतलब यहां पे क्या हुआ बेटा इन्वर्जन हुआ मतलब ए जो यहां पे क्रोमोजमल एबर्शन है इसको हम क्या कहेंगे बेटा इन्वर्जन कहेंगे ऐसा option कहां पे है तो option C होगा इसलिए option C is correct for this question are you getting or not yes or no बात के लिए रिखने चल बेटा नेक्स्ट क्वेशन पढ़ने की कोशिश करते हैं ओके नेक्स्ट क्वेशन क्या था बेटा आपके लिए टेस्ट्यू बेबी टेक्निक इस क्या कहा जाता है बेटा एकदम सिंपल सा सवाल है इसे बेटा अपन इन्विट्रो फर्टिलाइशन कहते है बात के लिए रिकने उसके बात क्या है बेटा वाइल प्लेइंग क्रिकेट राजू फेस प्राबलम और सीवर पेन एड़ है उसके बात वो चाती से चेस्ट में स्प्रेड हो रहा है नेक लोवर जौ के पास जा रहा है लेफ्ट आर्म में जा रहा है तो बेटा एक जो सिंप्टम से यह और इसके है उसका यह सिंप्टम से पता करना था इसके बाद है अपनको ऑप्शन देखने तो यहां पर अपन देख सकते अब आपको तो पता है बेटा ब्रेंग देखा जाएगा तो सबसे लास्ट में यहां पे सबसे बाहर क्या होता है skin होता है, उसके बाद क्या होता है बेटा, skull होता है, उसके बाद क्या आता है बेटा, duramater, सबसे बाहर क्या होगा, duramater, arachonide matter, और उसके बाद एक आता है बेटा, PR matter, क्या आएगा बेटा, प्या मेटर, प्या मेटर आएगा, और इस प्या मेटर के अंदर start होता है बेटा, अ मतलब which option is correct for this option D is correct for this question बात के लिए रिखने तो इस प्रकार से आपको answer ढूंड़ना था the cellular factor in innate immunity is provided by innate immunity मतलब क्या होता है natural immunity और natural immunity में जो वहाँ पे cellular factor है ओ कौन प्रवाइड करते है तो ओ होते बेड़ा phagocytes option A अगर आपको होगे बेड़ा टी लिंपोसाइड ओके cellular टाइप का जो टी लिंपोसाइड है यह बेड़ा एक्वाइर immunity होता है वह innate immunity नहीं है तो बहुत सारे बच्चे यहां पे गल्द करके आएंगे वह बोलेंगे स्वाइड इम्मुनिटी हुमरल इम्मुनिटी हुमरल इ प्रॉप्रेट आपको इंट्रेक्शन बताया थे उसके अंदर एक पैरसाइटीजम भी मैंने कुछ बताया था और पैरसाइटीजम में एक पैशल केस होता है ब्रूड पैरसाइटीजम क्या ब्रूड पैरसाइटीजम जो होता है और कोयल और क्रॉक के बीच में होता है एंडियन क्रॉक इनके बीच में जो वहां पर इंट्रेक्शन होता है जो पैरसाइटीजम होता है उसे क्या कहा जाता है ब्रूड पैरसाइटी identify the tropoblast cell which are in contact with the embryonal knob during blastulation अपने embryonic development में blastulation, gasulation ऐसा वहाँ पर कुछ पढ़ा था उसके अंदर एक tropoblast cell भी तयार हो जाते है जब blastulation चलता है अब इसके अंदर जो embryonal knob बनेगा अब ये जो tropoblast cell है ये embryonal knob के contact में होता है वहाँ पर कौन से सेल होते है इसे बता तो वहाँ पर एक सेल होते है बड़ा सेल आप रूबर क्या बड़ा सेल आप रूबर तो यहाँ पर answer लिखाई दिया है आपको question की arrangement यहाँ पर ऐसी करनी थी sentence आपके मन पर बता सकते हो बस आपके answer में बड़ा ये रूबर सेल दिखाई देना बहुत जरूरी है जिन्दा रहने के लिए एक मुलाकात जरूरी है सनम जिए आपका बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा टेंशन है थोड़ा हलका करने के लिए चल विड़ा आप भी गाया करो नो प्राबलम एसे पिरेड में इमोशनल चीजे नहीं देखनी है कॉमेडी से बढ़िया मोटिवेशन इस पिरेड में आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता इसलिए अपने मराठी में देखना है तो तला हवाई विदे बगा किवां अपला कपिल शर्मा शो बगा जो भी कॉमेडी ना उतना थोड़ा टेंशन आता है कॉमेडी देखो फिर प् मोटिवेशन नहीं आपको एक दम फोड़ना है आपको यह करना है इस सीचेवेशन में इतना ज्यादा मोटिवेशन नहीं चाहिए हमको एकदम रिलाक्सच और उसके बाद हमारा स्टेडी का सेशन न हुआ के चलो बड़ा यहां पर आपको पूछ रहा है फ्रॉंड गीवन आता है ये बेहनों मेरे प्याने भाईयों और अपने अपने भाईयों की बहनों आपको इधर दिया है ताइम और इधर दिया है बिटा पापुलेशन साइज इधर क्या दिया है बिटा इधर दिया है पापुलेशन साइज है ताला क्या दिया है इधर इधर दिया है पापुलेशन साइज और आपको पूछा है यह करव देखो और इसका एंसर बता दो आपको एंसर बताने को आएगा कि नहीं आएगा पिल्कुल आना चाहिए, मैंने गलाफ फार्ड के पढ़ाया था, दोनों ग्राफ को मैंने ज़्यादा फोकस किया था, दोनों ग्राफ को मैंने बोर्ड बुस्टर में पढ़ाया है, दोनों ग्राफ को मैंने डीप में बिड़ा आपके एक लवे बैच में पढ़ाया है दोनों ग्राफ से मैंने बिड़ा आपके बोर्ड बुस्टर के डीपीपी में क्वेशन उठाया है दोनों graph के उपर मैंने आपको एक लवे batch के DPP में question उठाए है और वो ही question आपको 2022 के exam में दिखाए देता है यह इत्वाक नहीं है बटा यह बड़े ठड़ी करके पढ़ाने वाले teacher की निशानी है बात clear है तो बटा आपको पता चलेगा आपका question बटा जो मैंने दिया है उसके बिल्कुर बाहर नहीं आएगा तो यह जो graph है बटा यहाँ पर जैसे time बढ़ता है उसके साथ साथ population की size भी बढ़ती है तो इस type के growth को हम बटा exponential population growth करो कहते हैं ओके तो इसका answer आपको क्या रहा था it represents exponential population growth करो बटा आपके handwriting अच्छे होनी चाहिए ओके बटा तभी आपको अच्छे marks मिलेंगे चलो दूसरा है बटा what do you mean pointer spaces pointer spaces किसे कहा जाता है एक definition है simple सा तो बटा जो beer area में जो सबसे पहले spaces आ जाते है उसे हम क्या कहते बटा pointer spaces okay the spaces which invade beer area called the pointer spaces तो यह जो beer area है ना यह बहुत ही यहां पर important है अगर यह आपके answer में दिखाई दिया तो बटा आपको complete marks मिल जाएंगे उसके बाद बिटा identify a b c d in the given diagram of human reproductive system बिटा human reproductive system आपको properly study करना इस बार human reproductive system आया है 2022 में बिटा लिखर के लिलो अगले आने वाले तुम्हार एक्जाम में फिमेल reproductive system से related ही question पूछा जाएगा इसके बाद जो है यह टेस्टीज है बी जो है यह वैसा difference है c जो है यह seminal vesicle है और d क्या है prostate gland तो आपको ऐसे answer लिखना था और आपको finish करना था उसके बाद identify chromosomal disorder caused due to the non-disjunction of 21st number of chromosome and enlist its symptoms आपको क्या पूछा रहा बेटा 21st number का जो chromosome है अगर उसके अंदर non-disjunction दिखाई दिया during gametogenesis तो कौन सा disorder होता है और उसके symptoms बता दो मतलब आपको एक बात पता होनी चाहिए अगर 21st number में non-disjunction होता है तो उसे हम trisogamy कहेंगे और trisogamy में क्या होता है तो down syndrome होता है मतलब आपको एक बात पता चली 21st number के non-disjunction में syndrome होता है अब उसके आपको symptoms याद करने है तो इसका एंसर क्या लिखोगे को कि इसको अपन क्या कहेंगे down syndrome यह क्या है down syndrome अब down syndrome लिखा तो आपको एक मार्क मिल गया अब उसके symptoms लिखोगे एक मार्क मिल जाएगा दो मार्क मिलेंगे इसके symptoms क्या है देखना इसके symptoms आपको पता है patient जो होता है यह mild और moderate हो सा mentally retarded हो सकता है उसके अंदर skeletal development poor होता है यह आप एक के बाद एक लिखना यह आपको पॉइंट में लिखना है एक दो तीन चार पांच के ऐसे पॉइंट लिखने ओके तो यहां पर क्या होता है moderate और mild retardation होता है उसके बाद skeletal development क्या होता है पूर होता है उसके बाद distinct facial feature like small head area sorry ear and mouth face is typically flat and rounded with flat nose ओके यह हो गया दूसरा पॉइंट उसके बाद क्या लिखना है open mouth and protruding tongue ओके बटा यह बहुत important है open mouth and protruding tongue यह बहुत important है eyes let up and out which internal epithelial fold flat hand and to be finger palm is board and single parmal crease ओके बटा यह सारी चीज़े आपको याद रखनी है symptoms में यह लिखना था आपको ओके next question क्या है next बटा in list the characteristics of ninandertal man आपको ninandertal man के character पूछ रहे ऐसे question बटा आपको 2-3 marks के लिए पूछे जाते है तो आप इसका answer कैसे लिखना start करेंगे the characteristics of ninandertal man are और यहाँ पे आप character लिखेंगे क्या है बटा it was heavy built and short and had outwardly curved thigh bone उके उसके बाद क्या है बटा the facial feature we are follow इसके अंदर क्या होता है prominent broad ridge thick skull bone low and planning forehead deep jaw without chin तो यह है इसके feature बटा उसके बाद क्या होता है उसके बाद और दिया है the cranial capacity was 400 cranial capacity है इसके 400 cc क्या है बटा sorry 1400 cc इसकी क्या है बटा cranial capacity है 17 cc क्या है बटा cranial capacity है मंजे बटा अपले यहँडी यह ची cranial capacity होती परन्तु यहन्नी बटा तेंचे cranial capacity जा वापर के लनाई तया मोड़े बटा हे हळू हळू evolution मदू distinct जाले अनि तेचा नंतर बटा अपला जल्म जाला homo sapiens साथ ओके a person meet with a small accident and the bleed but very soon stop bleeding explain the physiological process responsible for this तर बटा एक पर्सन आहे यह थोड़ा accident जाला आनि तया ब्लीडिंग जाली अनि तेचा नंतर कहीं ब्लीडिंग थाम लिए तर यह चा मांगा कोंती physiological process है तेल आपन काय मनार बटा ब्लॉड क्लॉटिंग काय मनार बटा ब्लॉड तो इसका एंसर क्या लिखो कि बेटा बिहाइंड दीस बिहाइंड दीस और फिजो लॉजिकल प्रोसेस रिस्पॉंसिबल एंड जाते और इसीस नथींग बट फ्लरड ग्लॉटिंग कि अधा प्लॉड क्लॉटिंग कहा जाते है बटा इसको फ्लॉड क्लॉटिंग बढ़ ब्लर्ड क्लोटी या और नेक्स्ट कुद ऐटाप्शन शोन बाई डेज़र्ट ईनिमल टता ह। तेंचा मदे काई-काई असता ओके विटा ते अडप्शन अपलेला या ठीकन इवी चाहर लेगेले बगा तुम्ही अशा तीन रेशा उडना रहाग तुम्ही प्रॉपर या ठीकन एंसर कसे लहेचा है यह मि तुम्हाला सांगीत लेला आहे इते सम्झा हाग क्वेशन आहे त तुम्हाला काई दिले बेटा, the following types of adoption shown by desert animal, मंझे तुम्हाला answer ची शुरुवात करता आली पाजे, करन बेटा, हाँ जो शुरुवाती चा word आहे, हे examiner जो आहे, स्वारी, जो paper checker आहे, जो paper check करना रे त्याचा और impression पड़ता, यह ता आर्था असास्तो तुम्ही कुन्त ही त्या ठीका नि आपक्षित वापर ले नाई, तुम्ही cheating के ले नाई, जे काई लिहले तुम्ही मना न लिले, और लेंग्वेज ही तुम्ही स्वाताची वाटली पाएजे, तुम्ही ञाँवेज वातली पाएजे, तुम्ही स्वाताची जावी इस लेंग्वेज वाटते, थोड़ा इकडर तीकडर ग्रामर झाले, नो प्राब्लम, शब्दानली रचना इकडर तीकडर झाली, यह चा स्वतहाचा अभ्यास नहीं है यहना कॉफी के लिए त्या मोड़ बेटा अशे त्या ठीका नी वर्ड यूज करा जैने करून तुम्हें तुम्हें अभ्यास के लाए नी मंग पेपर लालाए असा त्या आरत होतास तो तर बगा बेटा तर कुँधे-कुँधे कैरेक्टरास तन यह कुदे-कुधे तैया ठीका नी अडप्शन अस्था डेजर्ट अनीमल्स मोदे तर यह ठीका नी दिले दीज अनीमल शो लो मेटाबॉलिक रेड्ट। प्रेक्टेशन वाड़लावडल घ्रेकटवेशन वाड़ल कि एट पी इनरजी ही हीट्राव मदे रिलीज होतासते मजैं तो एटीपी मॉलेकुल आ है तैंचा मदला जो टर्मिनल फॉस्पेट बॉंड आ है तो फॉस्पेट बॉंड ब्रेक होतास तो आनि कही एनर्जी हीट चा फॉर्म मदे रिलीज जाले तो त्या एनिमल चा बॉडी में कूल ठेवाई से याचा अर्थ मेटाबोलिजम सा रेट कमी करावा लगे त्याला स्लोडाउन करावा लगे त्याचा नंतर ते मॉइस्ट्र एपसॉप करता त्या सक्यूलेंट प्लांट पसुल आनि ते वाटर जा आहे ते रियरली ड्रिंग करता ओके तैंचा मदी वाटर ड डंक आहे ओके जला आपन त्यान शेन असवन तो तर ते अस्त ड्राइ ते कस अस्त बेटा ड्राइ अस्त का करन कि वाटर चा लॉस जवा है एकसेस अमाउंट आप वाटर लॉस है त्याला अवोईड के ला जातो ओके याचो कारन का आहे यंचा बोडी मदे मेडूलरी रिन अफ्राण मदे जुत आहे अस्टिगा असेंदिंग लुप भाफ हो हंन्ले आनि डिसंडिंग लुप भाफ हैंले याचि ganze तुझ लूप भाफ हैंले याचा मेंले अचे अमंड्रक छा जास्त स्यंबबड़hour वल तेए याचा आर्थ भाडी मज्चे योरीन बन ती कसा बनना रहे, concentrate इवरीन बनना रहे, ओके बटा, या चान अंतर का है, small animal emerge from their burrow at night and they dwelling underground in burrows at daytime, बटा, ते द्यूसा त्या ठीका नी स्वताला गाडून गेताथ, मझे तैंचा बरोज मदे स्वताला त्या ठीका नी गाडून गेताथ, तीमा ड्वेलिंग करताथ, आनि night time ल का, करन के day time ला, atmospheric मदे temperature का सस्त, बटा, हाय अस्त, आनि night time ला, जावरेस atmosphere मदला, त्या ठीका नी टेमप्रेचर, surrounding चे टेमप्रेचर, फॉल होता, त्या वरेस ते बाहर एताथ, आता बाहर का है आईच, स्वताला गाडून गेतले, स्वताला ड्वेलिंग करून गेतले, स् मदे का, भागत नहीं का, का बाहर है आईच, का बेटा, करन अन्न, ओके, त्यानना फूर्ड पाएजे, फूर्ड नसल ते जिवन तरह तील का, नाई, त्या मोड़ बेटा, फूर्ड सर्च साथी ते कदी बाहर है ताथ, night time ला, मन्जे, desert मदे, maximum जे अनिमल अस्ताथ, त्य नॉक्टरनल अस्ताथ, ओके बेटा, ते फूर्ड सर्च साथी कदी बाहर पड़ताथ, night time ला, बाहर पड़ताथ, त्या चनंतर आहे, few animal have bodies designed to save water, example, medullary nephron, ओके बेटा, काही animal जास्ता, त्यांचा body जे डिजाइनिंग आहे, त्या वाटर ला, त्या ठीकानी, save करना रस्त यह कसा केले जाता, बेटा, एक्स पीटी गेहुन, आपन यह ठीकानी, explain करूँ सकतो, बेगा बेटा, nephron जे अस्ताथ, हे दोन टाइप चे अस्ताथ, ओके, अपले kidney मदे, बाहर चा जो भागास्तो, त्याला, renal cortex असे मन्ताथ, और आतला जो भागास्तो, त्याला, renal medulla अ So, any solid organ in human body can be divided, और in animal body can be divided into two parts, outer part is the cortex, इसको अपन क्या कहते हैं, cortex कहते हैं, और उसके बाद जो inner part होते हैं, इसको क्या कहते हैं, medulla कहते हैं, क्या कहते हैं, medulla कहते हैं, आता जे nephron अस्ताथ, त्यांची जी body अस्ते, बाहुमन, capsule अगेरे, तर ते इत्य अस्ताथ, ओके, त चनंतर हाँ PCT आहे, त्यांची असेंडिंग लूप आफ हैं ले, डिसेंडिंग लूप आफ हैं ले, DCT, CT आनी CD, असे या पद्धतिन नेphron अस्तो, आता बगा, या ठीकानी हाँ जो लूप आफ हैं ले, यह उड़ास है, मजे या चा मदे जो maximum part है, तो कोंत्या part मदे, cortex अनि जास्ती जास्त पart हाकुटे अस्तो, बटा, मेडूला मदे, त्याला अपन मेडूलरी नेphron असमान्तो, ओके बटा, या चा मदे जो नेphron आफ हैं तो बटा, असा या ठीकानी अस्तो, ये बगा, ये असेंडिंग लूप आफ हैं ले, डिसेंडिंग लूप आफ हैं ये वड़ा लांग अस्तो, त्या चा नंतर है CT आनि CD अस्तो, ओके बटा, आता हाजो असेंडिंग लूप आफ हैं ले, डिसेंडिंग लूप आफ हैं ले, ये वड़ा लेंदी आ है, या मुर ये अन्चा बोडी मदे काय होतो बटा, वाटर चा रिया अप्सॉप्शन होता मन्जा हाजो नेफरोन येला अपन मेडूलरी नेफरोन असमननार, आनि हाजो आहे येला कॉर्टिकुलार नेफरोन अपन मना दोस्तो, या चा मदे वाटर लॉस जासतो होतो, या चा मदे वाटर चा रिया अप्सॉप्शन जासतो होतो, मनून वाटर लॉस कमी होतो, आनि जो डेजर्ट मदे अनिमल रहता तैंचा बोडी चा जो डीजाइनिंग आहे तैचा मदे बेटा जो नेफ्रोन आहे तो अशा पद्धती ने बनावला जातो का करन की वाटर लॉस अवोईट करना से अर्योगेटिंग दर क्यामल मदे या टाइप चे नेफ्रोन अपलेला बग सर्थे आम की विदा दोवımızı ने गरिशयन टीक या टिक अटेगल अइजम्पली आप आटीक लीगन ने लेशनल वालिघानी मुट या टेकन इंडस्रीअ अशामपल आफ ने और लीग सांपली आ हे इन ग्रेट ब्रीतन in ग्रेट ब्रीतन ईंगेट लेटेगार पर बेटा, ब्रिटन मदे, कोंते मौध जास्ता बगाले मिलाई चे? ग्रे कलर चे, वाइड ग्रे कलर चे, as compared to black-winged moth, ओके, these moth are nocturnal and during day time, they are rest on tree trunk, white moth can hidden in background with within the lichen-covered tree that help to escape from the predatory birds, other hand black-winged moth resting on lichen-covered tree trunk, we are easily victim for the prey, बेटा, हे तुमाला लेहाई चे, हे point मदे तुमाल लेहाई चे, normally काया है, बेटा, industrialization चे आगोदर grey-white color चे जे moth आहे, ते जास्ता होते, as compared to black winged moth, असा का, करण कि industrialization नहीं हुँझे, pollution नहीं, pollution नहीं जे लाइकें अस्तात, बेटा, ते त्या ठीकानी white moth ला height करना साटी सोपे असाई चे, आणि बेटा, black moth ला, ते ठीकानी तेंचे प्रे, जास्ती जास्ता खाई चे, ओके, पन, industrialization चे नंतर काये जले बेटा, ते ठीकानी pollution वाडले मुझे बेटा, ते ठीकानी like in, संपुष्टा ताले, करण कि like in, pollution चे ठीकानी गुरो होतने, आता बेटा, जो tree trunk आहे, तेचा वरती, हीड होने साटी, कोन ते ठीकानी सोपा है, कोना साटी जे black winged moth आहेद, आनि तेचा मोड़ो बेटा, जे white winged moth आहेद, आता त्यानना hidden साटी कोनता ही place नहोता, त्या मोड़ो बेटा स्वारे, black color चा मोज चे as compared to grey white color moth तर हे का जाल बेटा, natural selection मझे nature न सलेट के लिए एका spaces ला कि ही spaces ताटी काने adapt होनार और ही spaces ताटी काने distinct होनार ओके बेटा, हे होतना natural selection चे एक्जमपल, हे सगडे point तुमाला लाहे चे आहे, याचा नंतरा है ओके बेटा, हाँ तीन क्युआ दोन मार्क साटी विचारला जातो तर पहिला चा एंसर का है बेटा the gradual and predictable change in spaces composition of given area is called the ecological succession, ओके पहिला question चा एंसर संपल, दुसरा है name various serial stage from pointer spaces to climax community, बेटा pointer पासुन, climax condition पासुन जा stages आहे त्या सांगा, हे जाल बेटा, दुसरा चा एंसर, name of serial stage पहिला आहे बेटा, pointer stage, दुसरा है बेटा, intermediate stage, आनि तिसरा है बेटा climax community, या stage जाले आनि तिसरा question आप लेले विचारला है with suitable example in hydrate succession, ओके बेटा, explain करा मटले with suitable example of hydrate succession, तर तेचा मदे बेटा तुमाला या diagram ला शो कराईचा होता आनि hydrate succession चे सग्रे points तुमाला लेहाईचे आहे, ओके बेटा ये तुमाला लक्षा ठेवाईचे आहे it is important to understand that the primary succession, sorry, particularly primary succession is a very slow process may require the thousands of year for the climax to reach, ओके बेटा, तर हे सग्रे point तुमाला ते आटिकानि hydrate succession से लाईचे होते, ओके याचा नंतर आहे बेटा complete the following diagram आता बेटा हाजो चार्ट आहे हाँ अपलेला दिलाए बेटा ते आठीकानि double circulation सा, कुन्ता चार्टे बेटा double circulation सा, तर याचा मदे आपलेला blood कुन्ता आहे आनि ते चा नंतर blood कुटे जातास ते बेटा, याए pulmonary circulation, बेटा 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 lungs कडे blood कुन्ता येत, left ventricle कुन्ता येत, बेटा deoxygenated blood, आनि हे carry करना रा जो पार्ट आहे, तर याचा मदे आपने हे काई आहे सांगुशक्त, बेटा vein आहे सांगुशक्तो, याचा नंतर lungs मदून कुन्ता blood येल, बेटा oxygenated blood, ये कुटे येल, बेटा heart मदे, आता heart मदे हाजो पार्ट येल, आपन काई मननार, बेटा, left atrium, कुन्ता पार्टे, बेटा, left atrium, या ठीकनी, उल्ट दिले, बेटा या हे right ventricle right ventricle मदून blood कुटे जाहिल, बेटा right atrium, ये चा तुन हे येनर बेटा, left ventricle कड़े, ओके तर भगुएद बेटा, ये चा मदे, आपनाल दिले right ventricle, ये तुन कुटे केले बेटा, ये right atrium, आसा हैला पाई जे left ventricle, येकड़ून येनर बेटा, हे वेन मदे, sorry, pulmonary artery मदे, deoxygenated blood, तर ही आहे बेटा, pulmonary artery या नंतर, आहे बेटा, pulmonary vein, ओके, इपल्मोनरी वेन, आली बेटा, left atrium मदे, इतुन left ventricle, left ventricle उनुन, हाजो पार्ट आहे बेटा, ये परत, वेन, आनि, वेन मदुन, हे बलाड कुटे येनर बेटा, right ventricle मदे, right ventricle कर लून, हे कुटे येनर बेटा, ये ठीकानी, left ventricle, आशा पद्धतीने, हे तुमाला लेहाईच्छ, हे बेटा, हे तुमाला लेहाईच्छ होता, तैचानंतर चा पार्ट आहे बेटा, distinguish between hyperthyroidism and hypothyroidism, आपलेला एक पार्ट विचारला है, hyperthyroidism आनि, हाइपो condition called the hyperthyroidism, हाई, पर, पर मन्जे, वर, वर मन्जे, जास्त, जा वेरेस thyroid gland कड़ू, सिक्रीट होना रा हर्मोन जास्त प्रमानत होईल, त्या condition ला आपन काय मननार, hyperthyroidism, तैचा उल्टे इकड़ेल है जे बेटा, decrease in level of hormone by thyroid gland, called the hypothyroidism, ओके बेटा, तैचा नंतर चा पार्ट आहे, increase BMR with increase rate of oxygenation, ओके बेटा, इतका है, decrease BMR with decrease rate of oxygenation, यह ठीक, आनि, बेटा, BMR वाड़तो, मजे, बेसल metabolic rate काय होता स्तो, वाड़त अस्तो, आनि, तैचा सोबद, oxidation पन काय होता, बाड़त, बात के लिए रेकने, उसके बाद, बेटा, यहाँ पे BMR क्या होता है, कम हो जाता है, ओके, चलो, यहाँ पे, बेटा, metabolic rate क्यों बढ़ा, क्योंकि, बेटा, जो थाइरोगजिन हार्मोन है, वो metabolism के लिए काम करता है, और metabolism का rate बढ़ेगा, तो, loss वाली condition, आपको दिखाई देंगी, ओके, यहाँ चनंतर है, बेटा, heart rate and blood pressure increases, देखो, बेटा, यहाँ पे, blood pressure भी increase होता है, heart rate भी increase होता है, इसका opposite क्या होगा, heart rate and blood pressure decreases, body temperature is higher than normal, बेटा, hyperthyroidism मेदे, metabolism वाड़त, metabolism वाड़ लगी, ATP formation वाड़त, ATP formation वाड़ लगी, तर्मिनल ब bond break जाला, कि energy, heat चा माध्य मात तुन तुन त्या ठीका नी बाहर पड़ते, आनि त्या मोड़ बेटा, परसंचा body temperature हे, वाड़त, मझे बेटा, normal body temperature पेक्षा, त्या body चा परसंचा temperature का असनर है, high असनर आहे, इते मात्रा, बेटा, body temperature, lower than normal, इते, BMR कमी हो जाला, का metabolism कमी जाल metabolism कमी जाला, BMR कमी जाला, त्या मोड़ बेटा, याँचा temperature सुद्धा body चा कमी जाला, it also called grave disease, याचा मधे जी होनारी condition हे, या मधे कोंता disease असतो, grave disease, it also called the girl's disease, याला काय मंतर बेटा, girl's disease असा मंतर, याचा मधे परसंचा काय होतो, weight loss होतो, याचा मधे काय होतो, बेटा, weight loss, weight gain होतो, ओके बेटा, याचा मधे काय होतो, बेटा, weight gain होतो, ओके बेटा, जे मांसा हड़कुले आहेत, ओके, तुम्हाला सांगत असे, डॉक्टर, तुमसा BMR जासते, या हड़कुले का आसता, बेटा, तेननी खल तरी, काही जन मनततना, खल तरी अंगल लागत नहीं, ओक खल तरी तब बेट अशीचे, का करन की बेटा, तेन्चा बॉडी सा BMR जासते, करन की तेन्चा बॉडी मदे, metabolism सा rate जासते, तेचा मोडे, तेचा ATP फास्ट बनताथ, ATP फास्ट बनताथ, अनि तेया ठीकानी, terminal bond break होतो, अनि तेचा मोडे बेटा, तेन्चा बॉडी चे वेट आहे तो वेट लॉस कंडिशन असते, तेन्चा बेट कमी असते, अनि जाचे जाडे असते न, धोले ढूरे, याशे गेंडे असते न, तेन्चा BMR का सते बिटा, कमी असते, ते एक दम शांत असते, स्थूल असते, तेन्चा धब का दिला तरी काय में है, अन्धे ढूले, वर्गा में असते, आशे जाड, जाड जूर लोका, डबरे, काय काय मनता, बिटा, कमेंड में सांगा, धबरे, जोले, धबू शेंगदानिया, याशे, काय तरी वीशेशन असते, तेन्चा BMR कमी असतो, ओके बिटा, सला, no problem, याचा नंतर चा जो क्वेशन आहे, तू अप प्रपरिटी सांगा, तर अपले लोम आईती बिटा, नर्फाइबर ची प्रपरिटी काय, excitability, तेचा नंतर, conductivity, तेचा नंतर, stimulus, तेचा नंतर, आहे बिटा, summation effect, तेचा नंतर, काया है बिटा, all or none law, तेचा नंतर, आहे बिटा, refractory period, तेचा नंतर, आहे, synaptic delay, तेचा नंतर आहे, velocity, तेचा नंतर, आहे, synaptic footage, तेचा या प्रपरिटी तुम्हाला सग्ड़ा लहे चा होते या, बिटा, जर दोन मार्क साथी question आला, तेचा या प्रपरिटी फक्त लिए, और जर चार मार्क साथी question आला, तेचा थोड़ो थोड़ो एक्स्प्लेनेशन लिए, बात के आई एम पी मना ओके बड़ा मेरे दिल से ऐसा वहां पर वाइब आ रहा है वाइब तरंग आ रहे हैं कि यह क्वेशन आ सकता है अभी चर्चा में एक बाबा है बागे शुर्धा मोले तो उनके मन में ऐसे तरंग आते हैं तो बड़ा कुछ क्वेशन देखें मेरे मन में ऐसे दरंग आते कि यह क्वेशन आ सकता है अब यह मेरे आस्था का विशय है अगर तुम्हें पीम बाबा पे भरोसा है तो बड़ा आपकी आस्था जताओ और इसको थोड़ा ध्यान दो क्योंकि यह क्वेशन आने का चांस है चलो नेक्स्ट क्वेशन की तरफ बढ़ते है अप पीम बाबा की जाए चलो बड़ा गिवदा कॉजिट्यू एजन्ट मोड अब ट्रांसमिशन और शिम्टम्स आप टाइप यह क्वेशन अगर आएगा तो आपको तीन से चार मार्क के लिए आएगा क्योंकि इसमें बड़ा कॉजिट्यू एजन भी पूछ रहा है मोड अब बैड़ा ट्रांसमिशन भी पूछ रहा है और सिम्टमच भी पूछ रहा है तर तुम्माला या ठीकन दिले बैडशा मोड अब ट्रांसमिशन मदे काही काहीं यहता तर मोड अब ट्रांसमिशन मदे ज n to distracted by market इंसेक्ट लाइक हाउस फ्लाई और कोक्रोचेस फीलिंग अन्द फीकल मैटर में ट्रांसफर द बैक्टेरियल फूड माट्रेलियल पूर हाईजीनिंग हैबिट और पूर सेनिटाइजेशन कंडिशन आर रिस्पोंसिबल फॉर द स्प्रेड ऑप टाइफाइड बेटा तेच कोट आप टंग कफ असतो तेचा नंतर अनुरिया तेचा नंतर अनुरिया तेचा नंतर ट्रीट इफ नौट ट्रीटेड ब्रीधिंग लेस इर्रिगुलेशन हर्ट बीट और हीमोरेज या कंडिशन तुम्हाला बगायला मेताद अनि याला बेटा स्प्रे करनार जो काजीटिू एजंट लुएने में तुमी त सिम्टम्स लुएनार जहां बीटा जीम्टम्स लुएनार मोड ऑफ ट्रांस्मीशन cog log of watching प्रांस्मीशन प्राक्टीस तुम्ही करूँ शकता ओके त्याचा नंतर आहे बिटा विद्धे रेलप आफ नेट एड लेबल डायग्राम डिस्टिंग्विश बिट्विन अर्टरी एंड वेन चला बिटा ही याँ ठीकानी अर्टरी आहे आनि ही या ठीकानी काये बिटा वेन आहे ओके पर ही डायग्राम बेटा तुम्हाला ड्रा कराएची आता अप लेकर त्यावड़ा जासते वेल नहीं होनों बेटा ही डायग्राम मी ड्रा के लेली नहीं है ओके बेटा ओदर्वाईस या डायग्राम चींप्राक्टिस तुम्हाला कराईची आहे तरही अर्टरी आहे भेटा लेल क्यिंट अर्टरी आणी वेल दोगान कर बेटा लीघ कसे से में पहर चाइसतों भीटा थिनर स्मूथ लियर यहां चाहा थिकर स्मूथलीप आतला रहे सघ्ता लेटा consistent यह चा प्रोपरिटी सुदह तुमाने लिहाई चात Pil diretzon यहते जास्त मुस्क्युला रशցछ tut करनकी बीटा अंडर बलड प्रेशर जासले बलड फ्लो तो घ्र चो मदे ब्लार्ड फ्लो जो अस तो अंडर लेस बलार प्रेसरस थो येतिं एल लुह येदि वाल्व नयश्था फिर न पिसंऩ니다 पेल्मोनरी लेटेरी गया ब्लड अवे फ्रॉम् दा हार्ट अनि बेटा वेन ब्लड क्यारी टुवर्द रहर्ट हे सग्डे पॉइंट तुमाला डिस्टिंग्विश मदे लहाई चे आहे तेज पॉइंट इथा दिले बगा बेटा ब्लड वेसल वीच क्यारी ओक्सिजनेटेड ब्लड फ्रॉम हर्ट ट ठीका नी महत्वा चाहे पहले अंदा डेफिनेशन महत्वा ची यह त्याचा नंतर बेटा दुसरा पॉइंट आपन काई लिला दे आर यूजवली फाउंड डीपर बीनीद द स्कीन यह आपले स्कीन चा खुब खुब जासता स्ता टिशू मदे त्या ठीका नी असता वेन असताथ लोगान बडला बलक तुले टोटा थोड़ा थोड़ा काड़ा कालर चाला वेन असता बैठा रि मद तोटा अ म्द यह वह荏क पुब खुब खुल अनि और यह स्कीन्स या सुपर फेशिल यंची पोजिशन आहे त्याचा नंतर काया बेटा आर मुवर मस्कुलार दान वेन यंचा मधे जास्त त्या ठीकानी थिकने सस्तो मझे हे लेस अस्ता नहीं लेस अस्ता रिमेन ओपन इवर बलड फ्लो स्टॉब बेटा है यंचा जो लूमेन आहे तो त्या ठ जरी नसे ल तरही आनि यह घृत सराएपवल खोस्चनल यह State the name of hormone and gland, secret them ओके बेटा, हाँ क्योशन थोड़ा तुम्हाला 4 मार्क सटी विचारला दाऊशक्तू, प्रत्य काल एक एक मार्क असतो तुम्हाला विचारले बेटा, किमत 3 मार्क सटी विचारले दातो Growth of thyroid gland, ओके बेटा, thyroid gland चा Growth सटी कुन्ता हर्मोन असतो बेटा तर तो असतो थाइरो ट्रोपीन, अनि ते कौन सिक्रीट करता बेटा, pitutory gland तर बेटा, एक हर्मोन आहे, जो की हाइपो थैले मस सिक्रीट करता असतो अनि तर असन आव आहे बेटा, ADH, हाँ ADH हर्मोन बेटा, जनरली या DCT वरती आक्ट होता सतो अनि DCT वरती आक्ट होन बेटा, तो वाटर चा रियाप्सॉप्शन वाडवतो स्टरी, वाटर चा रियाप्सॉप्शन कमी करतो, मैं जो कंट्रोल ट्यूविलार आप्सॉप्शन आफ वाटर इन किद्ने तर तो हार्मोन बेटा, DADH हे अनि तो हैपो थेलेमस सिकरीट करतास हो तेचन आंत्र है बेटा, stimulate लिवर और मसल for glycogenesis बेटा, glycogenesis 사ती कोनत हार्मोन लागतो, इंसुलिन अनि तेकोन सिकरीट करतासथ, बेटा, isolates of langar hans या चानांतर आहे development of immunosystem and maturation of T-lymphoside बेटा अपलेला महें ते जा lymphoside ते ठीका नी तयार होता आनि जर thymus gland मदे mature होता ते तेल आपन T-lymphoside असा मनतो तर बेटा तो hormone कुंसता आसतो ते चा मदे thymocene hormone आसतो आनि ते secret करनारी gland कुंती बेटा ते ठीका नी थाइमस आहे जाले या चे explanation ओके अपेक्शित होता ते चानांतर आहे बेटा describe the hormonal control in various phase of MC ओके बेटा मी तुम्हाला या वरती सुद्धा जासती जास्त फोकस के लिले अपले एक लव्वे बैच मदे किमा बोर्ड बुस्टर बैच मदे MC वरती तुम्हाला question आला MC मदे चे hormone अस्तभ बेटा MC मदे mainly चार hormone चो contribution चार ते पाच कुंत कुंत बेटा estrogen ची level सांगाईचे प्रोजेस्टरों ची level सांगाईचे याली याच लुटेंजिंग hormone ची level सांगाईचे त्याचन अंतर बेटा त्या ठीकानी हार्मों ची लेवल सांगाईचे ओके बेटा अनी inhibitory hormone ची level तुम्हाला सांगाईचे आहे या लेवल तुम्हाला सांगाईचे या लेवल प्रत्येकाच हार्मों च नाव लहाईचे ऑके याचा answer कसे लिहनार तुम्ही या ठीकानी answer लिहनार लिहत अस्ताना सगर्याद पहिल लेच्छ सगल लेच्छो त्याचानांतर तिसरा हर्मोन आए या ठीकानी प्रोल्यक्टीन स्टॉरी इस्ट्रोजन त्याचानांतर चार नम्बर चा अहर्मोन आप्रोजेस्टेरान अजुन ते बिटा रिलैक्स दीन वगेरे तेसुद्ध हर्मोन या ठीकानी तुम्हाला लहाईचे आहे जी अपली ती डाइग्राम दिली यहन्ना कंटीनिव लहाईचे करन कि बिटा यह तुम्हाला चार क्यों पास मारका साथी चाहा क्वेश्चन आहे त्या मोले बिटा यह संसी टेफिन अला यहां बुटा पुसरा मथ बेटा यह डियर्णा सप्रमwhen दिलborg कि सब्सक्राइब दिली— दिलेल आहे सेमिने फेरोस टीबूल सा टीस ओके बड़ा तर तो विचारला जाहिए तुम्हाला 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 सग्र कही गुष्टी सांगाई चाहिए तुम्हाल मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक है यह यह चावरती बेटा अल्टरनेटिव ली क्वेशन विचारले यह चाहिए तुम्हाला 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 पीवाइक्यू सॉलूअजण 2022 तर 212 से जाला पेपर सॉलूशन तर अजुन मी यह ठीका नी मॉडल पेपर घुहुने ना रहे त्यासी डिसकुशन आपन करना रहे जो मोस्ट इम्पोर्टन क्वेशन अस्तिल तिनना अपन यह ठीका नी डिसकस करना रहे तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक में एक नए कॉंसेप्ट के साथ तब तक पढ़ते रहिएगा और देखते रहिए बाइलोजी वीतिवार पीम सर थैंक यो जै हिन जै महाराश्ट्रो